दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ जिनको अगर आप रेगुलरली लेना, इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो उससे आपको इतने फ़ायदे मिलेंगे जितने आपने इमेजिन भी नहीं किए होंगे। इन दोनों ही चीज़ों को अगर आप इस्तेमाल करते हैं रेगुलरली, जो कि आपको बहुत ही आसानी से मिल भी जाएंगी, तो इससे आपको इतने फ़ायदे मिलेंगे कि मानो आपकी जो उम्र है वो रुक सी जाएगी और आप अपनी उम्र से ज़्यादा जवान दिखेंगे, हेल्दी रहेंगे और फील भी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, जैसे जैसे इंसान तरक्की कर रहा है, डिजिटल एरा में आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे उसके खाने पीने की जो आदतें हैं, जो खाना पीना है, वो बद से बदतर होता जा रहा है। अब से ज़्यादा पुरानी टाइम की बात नहीं है, अगर हम 15-20 साल पहले की बात भी करें तो उस टाइम में जो चीज़ें हम बिल्कुल छूते भी नहीं थे, खाते भी नहीं थे और जानते भी जिनके बारे में नहीं थे, वो सभी चीज़ें आज की डेट में बिल्कुल आम हो चुकी है। आजकल जो हम खाना पीना खाते हैं वो कम से कम 30 से 60 दिन पुराना होता है और कभी-कभी तो उससे भी ज़्यादा पुराना होता है। और यही वजह है कि इस तरह के खाने को खाने से ना तो हमारे अंदर एनर्जी आती है, ना हमारे अंदर न्यूट्रिशन मिलता है और इसके अलावा बहुत जल्दी हमारे अंदर बुढ़ापा, मोटापा और डायबिटीज़ जैसी बीमारियां भी पैदा होने लगती हैं। दोस्तों, हमारी जो बॉडी है वो बनती है सेल्स से। सेल्स यानी कोशिकाएं, वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, वो ईंटें हैं जो एक मकान को बनाती हैं। जैसे ईंटें एक मकान को बनाती हैं, उसी तरह से सेल्स जो हैं वो हमारी बॉडी को बनाती हैं। इन सेल्स की अपनी एक लाइफ साइकिल होती है। ये पहले पैदा होती हैं, फिर जवान होती हैं, फिर बूढ़ी होती हैं और फिर मर जाती हैं और इनकी जगह दूसरी सेल्स जो हैं वो पैदा हो जाती हैं और वो फिर यही काम करती हैं। और इसी वजह से हमारी जो सेहत है वो मेंटेन्ड रहती है। लेकिन जिस तरह का खाना पीना आजकल हम खा रहे हैं उसकी वजह से हमारे अंदर जो ये सेलुलर रीग्रोथ है ये डिस्टर्ब होने लगती है और इसकी वजह से हम समय से पहले बूढ़े दिखाई देने लगते हैं और हमारे अंदर तरह तरह की बीमारियां पैदा होने लगती हैं। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस ज़माने में हम लोग रह रहे हैं उसको तो हम नहीं बदल सकते हैं, जिस लाइफस्टाइल को हम जी रहे हैं उसको बदलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि हमारे चारों तरफ इसी तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं और हम इनसे किसी भी कीमत पर 100% अपने आप को नहीं बचा सकते हैं। अगर हम ये कहें कि हम अच्छी चीज़ें लेना शुरू कर देंगे, हम फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाएंगे फ्रेश, तो इस तरह की चीज़ें भी दोस्तों आज के ज़माने में हमें असली नहीं मिल रही हैं। आप जानते ही हैं कि आजकल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को पैदा करने के लिए कितने सारे पेस्टिसाइड्स और केमिकल्स को यूज़ किया जाता है। आप ये भी जानते हैं कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के ऊपर आर्टिफिशियल कलर चढ़ाया जाता है और आप ये भी जानते हैं कि इनकी पैदावार को बढ़ाने के लिए इनके अंदर इंजेक्शन्स भी लगाए जा रहे हैं। ऐसे में हम क्या करें जिससे हम इन चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट्स को रोक सकें और अपने आप को हेल्दी रख सकें।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अब दो ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जिनको अगर आप अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं, अपने लाइफस्टाइल में इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं, तो उसकी वजह से आप इस तरह की चीज़ों को खाने से होने वाले जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उनको काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं और अपने आप को हेल्दी और जवान बनाए रख सकते हैं। दोस्तों, ये दो चीज़ें जो आपको अपनी डाइट में शामिल करनी है, अपने रूटीन में लानी है, वो है नीम और हल्दी की गोलियाँ। और ये गोलियाँ आपको खुद ही अपने घर पे अपने आप बनानी है और इनको इस्तेमाल करना है, तभी आपको इनसे बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। इन गोलियों को बनाने का जो तरीका है वो मैं आपको आगे अभी बताऊंगा। पहले ये जान लेते हैं कि इनको इस्तेमाल करने से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। दोस्तों, नीम और हल्दी को जब आप साथ में लेना शुरू कर देते हैं तो उसकी वजह से सबसे पहला फ़ायदा आपको मिलता है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। ये दोनों ही चीज़ें आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को क्लींस करने का, detoxify करने का, साफ़ करने का काम करती हैं। साफ़ करने से मेरी मुराद यह है कि आपकी गट के अंदर, आपकी आंतों के अंदर जो बैड बैक्टीरिया होते हैं उनको तो ये बॉडी से फ्लश आउट कर देता है, और आपके जो गुड बैक्टीरिया हैं जो कि आपकी सेहत के लिए और आपके डाइजेशन के लिए अच्छे होते हैं, उनकी ग्रोथ को ये प्रमोट करते हैं। इसके साथ साथ आपका जो लीवर है उसको भी detoxify करते हैं और आपके खाने पीने में से निकलने वाले जितने भी टॉक्सिन्स आपके लीवर में और आंतों में और पेट के अंदर जमा होने लगते हैं, उन सभी को ये बॉडी से फ्लश आउट करने का काम करते हैं। इसके अलावा आपके खून के अंदर जो टॉक्सिन्स होते हैं, जो बैड केमिकल्स जमा हो जाते हैं इस तरह की चीज़ों को खाने से, उनको भी ये साफ़ करते हैं। आपकी स्किन हेल्थ और हेयर हेल्थ को भी ये इम्प्रूव करते हैं और इसके साथ साथ आपकी बॉडी के अंदर जो अननेचुरल सेलुलर ग्रोथ होती है, जो कि कैंसर बनने का एक बहुत बड़ा कारण होती है, उसको भी कम कर देता है, जिसकी वजह से आपके अंदर कैंसर जैसी बड़ी बीमारियां होने का ख़तरा भी कम हो जाता है। इन शॉर्ट मैं अगर आपको बताऊं तो सर से लेके पाँव तक हर एक सिस्टम के लिए, हर एक सेल के लिए ये दोनों ही चीज़ें संजीवनी बूटी का काम करती हैं और आपकी ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करके आपको जवान बनाए रखती हैं और तरह तरह की बीमारियों के होने के ख़तरे को कम कर देती हैं। अब बात करते हैं कि इन गोलियों को आपको किस तरह से बनाना है। दोस्तों, इन गोलियों को आप घर पे ही बड़ी आसानी से बना सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट के अंदर इन गोलियों को तैयार किया जा सकता है। इनको बनाने के लिए आपको नीम का पाउडर चाहिए और हल्दी का पाउडर चाहिए। सबसे पहले नीम की बात करते हैं। आपको क्या करना है, आपको एक टीस्पून नीम का पाउडर लेना है एक कटोरी के अंदर और इसके अंदर आपको एक टीस्पून पानी मिलाना है। इन दोनों चीज़ों को मिला के आप अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर लीजिए और थोड़ा हाथ से भी कुचल लीजिए ताकि अच्छी सी कंसिस्टेंसी उसकी बन जाए। जब ये पेस्ट की शक्ल में, एक आटे की शक्ल में बन जाए तो इन गोलियों, इसको आप गोलियों की शक्ल में गोल गोल बना लीजिए। गोलियों का जो आपका साइज़ रहेगा वो रहेगा करीब बड़े वाले मोटे वाले चने के दाने के बराबर, यानी जो काबुली चना होता है मोटा वाला, करीब उसके बराबर आप एक साइज़ की इस गोलियाँ बना लीजिए। और इसके बाद आप बनाइए हल्दी की गोलियाँ। हल्दी की गोलियाँ बनाने के लिए भी आपको यही करना है, आपको एक टीस्पून हल्दी पाउडर लेना है और उसमें आपको आधा टीस्पून पानी मिलाना है, इसमें आधा मिलाना है।
इन दोनों चीज़ों को मिला के हल्दी और पानी को आप इसको भी इसी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसकी भी गोलियाँ आप मोटे वाले चने के बराबर, यानी जो काबुली चना होता है उसके बराबर तैयार कर लीजिए। इसमें से एक एक गोली आपको रोज़ाना सुबह खाली पेट इस्तेमाल करनी है। दोस्तों, मैं खाली पेट मोस्टली इसलिए बताता हूँ क्योंकि जितनी भी herbs होती हैं, अगर आप उनको खाली पेट इस्तेमाल करते हैं तो उससे इनका एब्जॉर्प्शन ज़्यादा अच्छा होता है और आपको रिजल्ट ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। लेकिन अगर आप सुबह के नंबर में कोई और चीज़ इस्तेमाल करते हैं, कोई और नुस्खा लेते हैं या कोई दवाई लेते हैं और आप सुबह में इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो इसको आप आफ्टरनून में या फिर शाम के नंबर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस समय आपका पेट खाली होता है। इन गोलियों को सिर्फ पंद्रह दिन आप लेके देखिए दोस्तों, और आपको सिर्फ पंद्रह दिनों के अंदर ही अपनी सेहत में एक अजीब सा, एक गज़ब का इम्प्रूवमेंट और सुधार दिखाई देने लगेगा। I am sure इसको लेने से आपकी जो उम्र है वो भी रुकेगी, आप ज़्यादा जवान भी दिखेंगे, आपके अंदर तरह तरह की बीमारियां होने का ख़तरा भी कम होगा और आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी भी बढ़ जाएगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिलती रहे। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.